हाँ तो भाई ब्रिटेन वालों, कुछ याद आया? Sir Winston Leonard Spencer Churchill ने क्या कहा था? भारत एक देश की तरह चल नहीं पाएगा, यहां पर कमजोर लीडर पैदा होंगे और दुनिया वालों देखना एक दिन इस भारत के कई छोटे-छोटे हिस्से होंगे। लेकिन हुआ क्या, भारत ने अपनी यूनिटी इन डाइवर्सिटी के पावर के साथ ग्रोथ की वो दास्तान लिखी कि दुनिया की वो अर्थव्यवस्था जिसकी दुनिया में तूती बोलती थी, जिसके साम्राज्य में कभी सूर्यास्त नहीं होता था, वो इंडियन इकोनॉमी के ग्रोथ के आगे पस्त हो गया। इंडिया ब्रिटेन यानी कि यूके को पीछे छोड़ के दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनी। और ये तो सिर्फ एक शुरुआत है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। भारत के सबसे बड़े bank State Bank of India का यह कहना है कि बाय 2027 हम जर्मनी को पीछे छोड़ेंगे, बाय 2029 हम जापान को भी पीछे छोड़ेंगे और बनेंगे दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। वैसे परचेजिंग पावर पैरिटी पे हम अभी भी दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हैं, लेकिन in terms of nominal cash, in terms of GDP हम ये तमगा हासिल करेंगे। और ये जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के एस्टिमेट्स हैं बहुत कंजर्वेटिव हैं। 6.5 टू 7% की जीडीपी की ग्रोथ रेट के साथ हम ये मंजिल हासिल करेंगे। अब इस पे एक काम तो ये हुआ है कि विंस्टन चर्चिल के शब्द गलत साबित हुए हैं, और दूसरा ये कि एक यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है जिसकी किरकिरी हो रही है, मजाक बन रहा है। लोग पूछ रहे हैं कि दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, दुनिया का सबसे पोटेंशियल बाजार, दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी जनसंख्या वाला देश और ऐसे कई पावर से लेस इंडिया अगर यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल में नहीं है तो दुनिया में ये सिक्योरिटी काउंसिल कर क्या रही है भाई साहब? मैं तो सिर्फ यही कहूंगा कि इंडिया की ग्रोथ को हटा दें तो दुनिया की कोई मंजिल नहीं है। और जिस सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सीट पे इंडिया नहीं है, अमा यार वो तो सिक्योरिटी काउंसिल ही नहीं है। आपका क्या कहना है?